हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग GK/GS से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप किसी भी एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है। सो स्टार्ट करते हैं वीडियो बिना किसी देरी के। फर्स्ट क्वेश्चन है आपका, who is the author of the book the reverse swing? बताइए द रिवर्स स्विंग के ऑथर कौन है? अशोक टंडन, विवेक अग्निहोत्री, शांतनु गुप्ता या फिर मनोज सिन्हा। बताइए द रिवर्स स्विंग के ऑथर कौन है? भाई द रिवर्स स्विंग की बात करें ना तो इसके ऑथर कौन है आपके? ये हैं कौन? अशोक टंडन, ठीक है। और अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। On which day national consumer day celebrated? बताइए नेशनल कंज्यूमर डे किस दिन मनाया जाता है? नेशनल कंज्यूमर डे की बात करें तो ये आपका option number C twenty fourth of December को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, who will be the chief justice for the seventy five Republic Day celebration in India? बताइए अभी जो हम सेवेंटी फिफ्थ रिपब्लिक डे मनाएंगे तो उसमें एज अ चीफ गेस्ट जो है ये किन को इनवाइट किया गया है? Joe Biden, Rishi Sunak, Giorgia Meloni या फिर इमैनुएल मैक्रॉन। ये किसको इनवाइट किया गया भाई? इमैनुअल मैक्रॉन को, ठीक है। अब भाई इमैनुअल मैक्रॉन कौन है? तो ये आपके फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं, ठीक है, ये भी याद रखना है। जो, जो बाइडन जो हैं ये कौन है आपके? ये आपके अमेरिका के प्रेसिडेंट है। ऋषि सुनक आपके, अ, यूके के पीएम है, है ना, और जॉर्जिया मेलोनी आपकी इटली की हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, which university was awarded the Maulana Abul Kalam Azad trophy 2023 as the overall winner university? बताइए कौन सी यूनिवर्सिटी जो है जिसको सम्मानित किया गया है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी 2023 से, मतलब अवार्ड मिला है। 2022 में भी इसी को मिला था और 2023 में भी इसी को मिला है। बताइए कौन सी यूनिवर्सिटी है? पंजाब, चंडीगढ़, गुरु नानक देव या फिर लवली प्रोफेशनल। तो भैया ये यूनिवर्सिटी है option number C Guru Nanak Dev university, जिसको मिला है मौलाना अबुल कलाम आज़ाद trophy 2023। Who is the brand ambassador of Herbalife Nutrition India? बताइए हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर कौन है? हरमनप्रीत कौर, स्मृति मंधाना, दीपिका पादुकोण या फिर Rashmika Mandanna. So brand ambassador हैं हर्बल लाइफ न्यूट्रिशन इंडिया की कौन है? स्मृति मंधाना, ठीक है, क्रिकेटर हैं, वुमेन क्रिकेटर इंडियन। अगला क्वेश्चन है, which of the following playback singer of India received the Padma Shri in 2009 and Padma Bhushan in 2016? निम्नलिखित में से कौन से सिंगर को जो है पद्मश्री मिला है 2009 में और पद्म भूषण मिला है 2016 में? सोनू निगम, ए आर रहमान, उदित नारायण या फिर कुमार सानू। बताइए कौन से सिंगर को मिला है?
Option number C Udit Narayan ji को। अगला क्वेश्चन है, इन विच ईयर प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना लॉन्च्ड? बताइए प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना जो है इसको किस वर्ष लॉन्च किया गया? 2014, 15, 16 या फिर 17, किस वर्ष? देखिए इसको लॉन्च किया गया है 2015 में। What is the main source of income for commercial bank? देखिए कॉमर्शियल बैंक जो होता है तो इसके इनकम का मेन सोर्स क्या होता है आपको बताना है। ऑप्शंस हैं government grants, profit from stock market investment, donation from the millionaire या फिर interest earn on loans and advances. क्या होता है कमर्शियल बैंक का मेन सोर्स इनकम का? Option number D interest earn on loans and advances जो है ये मेन सोर्स होता है किसका? कमर्शियल बैंक के इनकम का। अगला क्वेश्चन है, which of the following novel is based on the partition of India and was written by Khushwant Singh? बताइए निम्नलिखित में से कौन सा नॉवल जो है ये बेस्ड है पार्टीशन ऑफ इंडिया पे और लिखा गया है किसके द्वारा? खुशवंत सिंह के द्वारा। Discovery of India, train to Pakistan, untouchable या फिर द मेमोरेबल मोमेंट्स। बताइए कौन सा नॉवेल जो है ये बेस्ड है पार्टीशन ऑफ इंडिया पे और लिखा गया है खुशवंत सिंह के द्वारा। Option number B train to Pakistan. Okay चलिए अगला क्वेश्चन है, Bhutia dance form is related to which state? बताइए भूटिया डांस फॉर्म का संबंध कौन से राज्य से है? सिक्किम, मणिपुर, अरुणाचल या फिर हिमाचल। देखिए मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था भूटिया ट्राइब जो है ये कौन से स्टेट से रिलेटेड है, तो भाई इस सिक्किम से रिलेटेड थे। तो अब आप मुझे बताओ जो भूटिया ट्राइब है तो वो भूटियन डांस है ये भी किससे रिलेटेड होगा? सिक्किम से ही रिलेटेड होगा ना, option number A. When did British government introduce the permanent settlement? बताइए ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट को कब इंट्रोड्यूस किया गया था, कौन से साल में ये आपका सेटलमेंट किया गया था? परमानेंट सेटलमेंट सत्रह सौ तिरानवे, सेवनटीन नाइन्टी थ्री में, ठीक है। और क्वेश्चन आता है कि भाई बताइए किनके द्वारा जो है परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था, तो ये किसके द्वारा किया गया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा, ठीक है। लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस किया गया था साल सत्रह सौ तिरानवे में, 1793। ओके अगला क्वेश्चन है, which country is the largest producer of pulses in the world? बताइए दाल का सबसे बड़ा उत्पादक वाला देश कौन सा है? इंडिया, चाइना, थाईलैंड या फिर यूएसए? जितने भी टाइप्स के दाल होते हैं सारे दाल की बात हो रही है। ओके ये अपना भारत देश जो है ये टॉप मोस्ट प्रोड्यूसर है दाल का। Champaran Satyagraha was started in which year? बताइए चंपारण सत्याग्रह की शुरुआत किस वर्ष हुई थी?
साल बताना आपको 1917। Pachmarhi biosphere reserve is located in which state? बताइए पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व कौन से राज्य में है? इजी है भाई ये तो, मध्य प्रदेश में है ना। अगला क्वेश्चन है, which city is set to host the second edition of the prestigious India energy week? उसको शॉर्ट फॉर्म में आई ई डब्ल्यू बोलते हैं। तो बताइए इसको 2024 में कौन सी सिटी होस्ट करेगी दूसरा edition prestigious India energy work की? Option number D Goa host करेगी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, duties and power of the comptroller and auditor general is mentioned in which article? बताइए ड्यूटीज और पावर जो है कॉम्प्ट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल के, ये कौन से आर्टिकल में मेंशन्ड है? ऑप्शन नंबर डी आर्टिकल 149 में मेंशन्ड है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, when was international translation day celebrated? बताइए इंटरनेशनल ट्रांसलेशन डे कब मनाया जाता है? Thirtieth of September. In which state will Ayush board be formed? बताइए आयुष बोर्ड जो है ये कौन से राज्य में बनाया जाएगा? Uttar Pradesh. Who has recently become the new member of G twenty? देखिए जो जी ट्वेंटी था ना, अब ये प्लस वन हो गया है, दैट मीन्स ये जी ट्वेंटी वन हो गया है, बिकॉज इसमें एक और कंट्री शामिल हो गया है जिसका नाम है African Union. And, uh, this is the last question of this video. Who is the author of the book the Yoga Sutra for children? बताइए the Yoga Sutra for children के ऑथर कौन है? नीरजा चौधरी, रूपा पाय, ए के भट्टाचार्य या फिर बी के स्वामीनारायण? रूपा पाय, ठीक है। तो वीडियो का एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।